सुबर खाली पेट गरम पानी पीने से सेहत अच्छी रहती है जो वीडियो क्लिप्स आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं इनको मैंने AI की मदद से जनरेट किया है आप भी टैक्स्ट का यूज करके इस तरह के वीडियो क्लिप्स क्रियेट कर सकते हैं आज की इस वीडियो में मैं आपको कम्प्लीट मेथड बताऊंगा कि किस तरह आप टैक्स्ट की मदद से इस तरह के वीडियो क्लिप्स क्रियेट कर सकते हैं सबसे पहले आपको ली नाडो एई वेबसाइट पर आ जाना है और आपको इसे गूगल से साइन अप कर लेती हूँ साइन अप करने की बाद आपके सामने कुछ इस तरह के का इंटरफेस वापन होकर आ जाएगा आपको यहाँ पर 115 credits to Delhi free मिलते हैं जिनसे आप image generate कर सकते हैं सो यहाँ पर हम image select कर लेते हैं और size select कर लेंगे आपको भी सेमिसी तरीके से size select कर लेना है देन यहाँ पर 3D animation style आपको select करना है select करने के बाद यहाँ पर आपको AI image generation के लिए prompt डालना है तो यहाँ पर मैंने एक prompt डाल जाया है then generate पर हम click कर देंगे जैसे ही हम generate पर click करेंगे हमारे सामने यह image generate होकर आ जाएगी और इसी image के नीचे download का icon है आपको image को download कर लेता है तो यहाँ पर मैं images को download कर लेती हूँ यह two images है और दोनों को ही मैं download कर लेती हूँ तो यहाँ पर हमने image को download कर लिया है और second prompt टाइप करके हम second image भी generate कर लेंगे आप जिस भी type की image generate करना चाहते हैं आप इस website से फ्री में generate कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर आपको 115 credits free मिलते हैं और यहाँ से आप image generate कर सकते हैं तो यहाँ पर मैंने सभी image generate कर ली है जो मुझे चाहिए तो यहाँ पर मैंने यह images generate कर ली है animals की भी तो आपको इस तरीके से image generate कर लेनी है Leonardo AI website पर यह सभी images मैंने generate कर ली है next आजाना है आपको Pika AI website पर यहाँ पर इस तरीके से आपको यहाँ पर किलिक करना है किलिक करने के बाद आपको इसे sign up कर लेना है यहाँ पर आपको नीचे दिखाई दे रहा है image और video आपको यहाँ पर image select कर लेनी है हम image को video में convert करेंगे तो यहाँ पर आप इस तरीके से यहाँ पर click कर देंगे और हम अपनी image को वीडियो में convert कर लेंगे तो यहाँ पर हम थोड़ा सा वैट कर लेते हैं और हमारी image जो है वीडियो में convert हो रही है तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारी image जो है वीडियो में convert हो चुकी है हम यहाँ पर play करके देख लेंगे और डाउनलोड के आइकन पर किलिक करके हम वीडियो को डाउनलोड कर लेंगे तो इस तरीके से हम अपनी इमेज को वीडियो में कनवर्ट कर लेंगे नेक्स्ट इमेज को भी मैं इसी तरीके से सैम प्रोसेस फॉलो करके वीडियो में कनवर्ट कर लेती हूं तो यहाँ पर हम इस वाली को कर देते हैं डिलेट यहाँ से और यहाँ से हम इमेज और वीडियो पर किलिक करेंगे यहाँ से हम इमेज सेलेक्ट करेंगे यहाँ से मैं इमेज सेलेक्ट कर लेती हूँ यहां से मैं यह वाली animal वाली image स्लेक्ट कर लेती हूँ और इसके लिए भी हम same process follow करेंगे यहांपर और इस image को भी हम वीडियो में convert कर लेंगे तो यहांपर आप देखेंगे हमारी image जो है वीडियो में convert हो चुकी है इसे भी हम प्ले करके देख लेंगे और डाउनलोड के आइकन पर किलिक करके वीडियो किलिप को हम डाउनलोड कर लेंगे इस तरीके से हम इमेज को वीडियो में डाउनलोड कर सकते हैं अब जो हमारे पास करेक्टर है उसे मैं कुछ बुलवाना चाहती हूं तो हमने जो अभी अभी वीडियो जन्रेट की है इसी वेबसाइट से जैसे यह वाली वीडियो में जन्रेट की है मैं इससे कुछ बुलवाना चाहती हूं तो इसके लिए आपको लिप साइनिक वाले ईप्शन पर किलिक करना है और यहाँ पर आपको डायलोग एंटर कर देना है यहाँ पर मैं हिंदी में एक डायलोग एंटर कर देती हूँ सुबा खाली पेट गरम पानी पीने से सेहत अच्छी रहती है देन यहाँ पर हम वोई सेलेक्ट कर लेंगे आप हिंदी, इंगलिस, और्दू, किसी भी लेंग्वेज में यहाँ पर डायलोग एंटर कर सकते हैं देन जनरेट वोईस पर आपको क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर प्ले करके देखेंगे इसे हमारा साउन्ड अच्छा आया है देन हम Attach and Continue पर क्लिक कर देंगे नीचे लिका है जनरेट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम थोड़ा सा वैट करेंगे अब आप यहाँ पर देखेंगे हमारे जो क्याक्टर है वो डायलोग बोल रहा है तो आप इस तरीके से लिप साइनिक करा सकते हैं बिल्कुल फ्री में पी का AI वैब साइट से अब हम इसे भी कर लेंगे डाउनलोड पर किलिक करके डाउनलोड नेक्स्ट आपको आजाना है कैपकट एपलिकेशन में इन्हें हम जोड लेंगे आपस में यहां पर हम एड कर लेंगे यहां पर इस तरीके से हम इसे एड कर लेंगे और साइज हम सेलेक्ट कर लेंगे जो भी साइज हम रखना चाहते हैं नीचे यहां पर हम YouTube का size select कर लेंगे और watermark भी हमारा hide हो जाएगा इस तरीके से हम इसे adjust कर लेंगे और यहां से हम video को कर लेंगे safe So इस तरीके से आप इस तरीके की video clip से videos update कर सकते हैं बहुती आसानी से So I hope you like this video